विहार में अब ताड़ी पीने पर प्रतिबंद नहीं होगा, अपने नए फराबंदी कानून में ताड़ी पर पूल प्रतिबंद लगाने वाली मिजिश सरकाने समिवार को कहा कि प्रदेश में ताड़ी स्क्री रखेगी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि महागटपंदन के मुक्त घटक दल राजज़त सुप्रीमो लालु पसाद यादव का लगाता सरकार पर ताड़ी स्क्री करने का दबाग था सरकान लालु की सलह मानते हुए प्रदेश में ताड़ी पर से पतीबंद हटा लिया है गौर्टलब वो कि इससे पहले भी लालु का साथ यादव से कहा था कि ताड़ी पर पतीबंद में ही लगेगा हलाकि नए कानून में ताड़ी को देशी स्क्राब करार दिया गया था बॉलीवूड अभी नेता जौन अब्राहिम वरुंधावन और जैक्रिन फन्नांडिस की फिल्म धुश्र में पहले दिन बॉक्स ओफिस पर अच्छी कमाई गी है इस फिल्म में पहले दिन खुल 11 करोर रुपाई कमाई है मार्किट अनलिस्स तरण आदर्श में त्विट करती ये जानकारी गी है इस तरह ये फिल्म साथ 2016 में पहले दिन जादा कमाई काने वाली फिल्मों में नंबर 6 पर ताबिल हो गल है आपको बता दे की समिक्षकों के मताविक फिल्म की कहन में दम नहीं है लेकिन अरेबियन नाइट सरीष के लोकेशन बैक्ग्राउंड में चलता गाना और हास्य फरोष की संच लाइड फिल्म को बाने रखती है फिल्म क्रिकेटर के प्रती जवानगी को बिनाने की पूरी कोशिश की गई है जम कश्मीर के नौगाम सेक्टर में सेना और आतंकियों के बीच मुटभेर हुई है इस मुटभेर में सेना ने दो आतंकियों को मार गिराया है लेकिन कारवाई में सेना के भी दो जवान शहीद हो गए इसके अलावा एक जवान जख्मी भी है सेना ने आतंकियों के पास से दो AK-47 राइफल और ग्रेनेट लॉंचर रफ मिला है जवान इस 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 लाके में भूस पेट की जानकारी मिली थी इसके बाद जवान यहां तलाशी अभ्यान चला रहे थे उस वक्त भी मुटभेड हुई इसे पहले बंगलवार को नौगाम सेक्टर में ही नौगाम सेक्टर में चार आतंकियों को मार गिराया था और एक को जिन्दा पकड़ लिया था सेना ने बताया था कि सभी आतंकि विदेशी है उत्राखंड के पूर्व मंत्री और बीजेपी नेता हरक सिंग रावत पर रेप का मामला दर्ज किया गया है 32 साल की एक महीना ने दिल्ली के सबदर जंग इनकलेव थाने में F.I.R. दर्ज कराई है इसमें आरूप लगाया गया है कि रावत ने उसके साथ रेप किया वे लंबे समय से उसका सूर्शन कर रहे थे हरक सिंग रावत पर साल 2014 में ही छेड़ चार का मामला दर्ज किया गया था पुलिस जांच कर रही है कि शिकायत करता महीना वही है या कोई और महीला का आरूप है कि उस पर पुलिस के पास ना जाने का दवाव बनाया जा रहा था महीला असम की रहने वाली बताई जा रही है रावत उत्रखन महरीश रावत सरकार में मंतरी थे पछले दिनों वे बगावत कार बीजे भी में चले गए थे गोरक्षा के नाम पर दलितों और महिलाओं के साथ कोई बत्सलूखी की घटनाओं से घिरी केंदी सरकार पर उनके अपने मंत्री रामदात अठावले में भी खुस्सा दिखाया है उन्होंने कहा कि गोरक्षा के साथ ही मानवों की रक्षा जरूरी है उन्होंने कहा कि गुरक्षा के नाम पर मानवों की हत्या करना मुझे ठीक नहीं लगता महराश्ट्रों से आने वाले दलित नेता अठावने ने कहा कि सरकार दलितों की रक्षा की गैरंटी दे आलाक इन्हों ने कहा कि हिंदु धर्म को मानने वाले गाए को माह मानते हैं अगर गाए को मारा जाएगा तो मैं उसके खिलाफ खड़ा हो जाऊँगा इसके बावजुद गोरक्षव के साथ भी मानध रक्षव सुनिश्चित करना होगा बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने आज नोबल पुरुसकार विजेता के लाज सत्यार्थी से राज्य में शुराब बंदी के असर का अध्यन कराने का आगर किया जिसे बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक निस्रिकार कर लिया नितिश न बिहार विधान परिशत की ओर से सत्यार्थी को सम्मानित करने के लिए आयोजित एक समहरों में ये आगरित किया मुख्यमंत्री ने कहा कि हम जानते हैं कि शुराब बंदी से माहौल पूरी तरह बदल गया है शुराब बंदी के बाद शुराब छोड़ने वाले लोगों के जीवन में सुधार हुआ है परन्तु हमें इस पर एक तथस्त संगठन की ओर से एक विस्तरित और वग्यानिक अध्यान की ज़रूरत है सत्यार्थी ने कहा कि शुराब बंदी छोटा कदम नहीं है बलकि एक साहसिक कदम है इसे बाल उत्पीडन और मज़ूरी पर अंकुष लगाने में जरूर मदद मिलेगी में अध्यान कराने के सुझाफ को स्विकार करता हूँ बिहार में गंडग नदी में उफान से साहिव गंच के दियारा इलाके के 2000 घरों में बाड का पानी घुज गया बीती रात अचानक जलस्तर में तेज सिवरिदी हुई इसे आठ पंचायतों के करीब 25,000 आबादी प्रभावित है बाड प्रभावित लोगों का सुरक्षित स्थान पर पलायन जारी है बियारा इलाके के बाड पीडितों के लिए प्रशासन की ओर से राहत कैम्प खोले जाने की घोशना हवा हवाई साबित हो रही है कि राहत के नाम पर ही तक कुछ भी नहीं मिला है लोगों ने बांध पर शरुन ले रखा है राशन वप पशुचारा की संकट उत्पन हो गई है बार प्रभावित गाउं के लोगों के लिए राहत कैम्प खुल जाने की खोशना की गई थी लेकिन कैम्प में किसी तरह की विवस्था नहीं है असम इस वक्त बार से बेहाल है राशे के 22 जिनों के 3374 गाउं के करीब 18 लाख लोग बार से प्रभावित है हजारा लोगों ने राहत शिवेर में शुरन लीड कोई है इस बार से अब तक 21 लोगों की मौत हो गई है राशे में बार से बिगड़ते हालात को देखते हुए प्रभावित शेत्रो का केंद्रित ग्रिह मंत्री राजनात सिंग ने जायज अलिया राजनात मुक्य रूप से नौगाउ, मौरी गाउ और काजी रंगा नैशनल पार्क का दोरतिया इस जारान ग्रिह मंत्री बार प्रभावित लोगों के लिए बनाए गए राखत शिगरों का भी जायज अलिया उनके साथ राज्य के सीएम सरवानन सोनोबाल भी मौझूद थे केवल लोगों को ही नहीं जानवरों को भी बार में मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है मिली जानकारी के मताबिक काजुरंगा पार्क में बने 130 पॉरिस चैंप पानी में ढूप चुके हैं बार में अब तक साथ गैन लोग समेट 25 से जादा जानवरों की मौत हो चुकी है अमेरिका ने भारत में बढ़ती असहिशनूता और हिंसा पर चिंता जटाते कोई भारत सरकार के कहा है कि नागरिकों की सुरक्षा और अफरादियों को सरदा दलाने के लिए रहे हर संभब प्रयास करें भारत में गोमार्स का सेवन करने वाले लोगों के खिलाव कथि चंसा की घटनाएं और मध्यप्रदेश में भैस का मास ले जा रही दो मुस्लिम महिलाओं के साथ माधीत की घटना से जोड़े सवालों का जवाब देते हुए अमेरिकी विदेश उधाग के प्रवक्ता जॉन किर्दी ने कहा सभी तरह की असहिशनुता से मुकाबला करने और धार्मी कथा अभिवेक्ति की स्वातन्सरता को बनाए रखने की कोशिश में हम भारत सरकार और नागरिकों के साथ है यूपी में गर्माते चुनावी, माहौल और गलिक वोटो की कीचतान के बीच केंद सरकार के राज्यमंति गामदास अठावले ने मायावती पर निचाना सादा है अठावले ने जोरदार हमला करते हुए बोला है कि मायावती बाबा साहिब अम्डेटकर के नाम पर राजमीती तो करती है लेकिन उनके आदस तो खोल नहीं मांदी इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि अम्बेदकर के नाम पर राजी की तर्म अपना लेना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मोधी दलित वरोधी नहीं है हिमाशल प्रदेश में गोहत्या परपती बंद लगाने के बाद अब हाई कोट नहींद सरकार को आदेश चारी कर कहा है कि गोहत्या रोखने के लिए छे माँ के भीतर कानून बनाया जाए शुकरवार को हाई कोट के निया ज़िश निया मूर्टी राजीर शर्मा और निया मूर्टी सुरेश्वर ठाकूर की खंड पीट ने के इंद सरकार को ये आदेश चारी की इसे पहले ऑक्टुबर 2014 में भी हाई कोट की इसी खंड़ीट में मांचल में गोहत्या पर ठतीबंद लगाने के आदेश चारी के थे उसके अलावा हाई कोट ने सड़कों से आवारा पश्चू हटाने उनके लिए गोस्दन बनाने और घायल पश्चूों के इलाज सहित अन्यकई आदेश दिये थे इसी सिल्सने में हाई कोट ने सुनिवाई के दौरान शुक्रवार को केंद सरकार कोभी को हट्या पर प्रतीबंद लगाने के लिए छे मां के धीतर कानून बनाने के आदेश सारी के गए है मायवती को गाली देने के आरोपी डीजेपी के वरखास उपाद ठक्ष दयाशंकर सिंग को 14 दिनों के लिए जेल पूज किया गया है दयाशंकर को कल रात मौँ कोट में पेश किया गया जहां से उन्हें जेल पूजा गया देशंकर सिंग ने जेल जाने के पहले मुख्यमंटरी से बीस्पी नीता नसीमगदिन सिद्गी के खिलाव की कारवाई की माम की गिरफतारी के बाद देशंकर ने खुले तोर पर यूपी के मुख्यमंटरी अखिलेश क्याद़ को चिनाट देरा लिए उन्होंने कहा कि उनकी परिवार के हैस अजसे के साथ अन्याई किया गया है उनके खिलाव केस भी दच किया गया है ऐसे में सरकार उन्हें गिरफतार करके दिखाए गौर्टलब है कि देशंकर की पत्मी की ओर से ये मुकदमा दच कराया गया है देश के दस राज्यों में बारिश ने कहर मचार रखा है उसरा खंड, विहार, उसर्पदेश, राजिस्थान, करनाटा, असन सहित दस राज्ये इन दिनों भारी बारिश और भार्ड की चपेगी है मौसम विभाग में पश्चिमी, पश्चिमी उत्री, राजियो सखित, राजभानी दिल्ली और एंसियार के कुछ शेत्रों सहित, हर्याना और उसके आसपास के इलाखों में बारिश लगातार जारी रहेगी सुबा खोते ही फिर दिल्ली में जाम लग गया है ट्राफिक पुलिस में ट्विच कर दी करीब आधा दर्जन इलाकों की जानकारी बारिश की वज़ा से दिल्ली और एंसियार में सड़कों पर भ्यंकर जाम लग रहा है वही एहंदबाद बार से जूच रहा है मदरप्रदेश में लोगों के लिए रोग पे का सहरा है तो पनातक के बैंगलीगों में राखत वचाव अभ्यान शुरू हो गया है असम सहिर पुलोर्तर के कुछ हिस्तों में भी बदहाली का आलम है पहले टेस्ट मुकाबले में वेस्ट इंडीज पर एशिया के बाहर सबसे बड़ी जीदच करने के बाद टीम इंडिया की नजरे अब दूसरे टेस्ट में जीदच कर वेस्ट इंडीज में टेस्ट सीरीज में एक से ज़्यादा मैच जीद अपना रिकॉर्ड बहतर करने प के पहले की दिन सुभा शेनोन गेब्रियल जीन गेंड अंगूठे में लगी थी वेवेस्ट इंडीस की दोनों पारियों में फील्डिंग के लिए नहीं उत्रे दूसरे टेस्ट की टीन में दूसरे सलामी बलेबाज के एल राफुल को मौका दिया गया है राफुल ने टेस्ट फिंठला से पहले दोनों अपसाथ मैचों में अच्छी बलबाजी की थी